Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 10.1 से क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। ड्रॉ अ लाइन एल, एक लाइन एल बनाइए। जैसे जैसे क्वेश्चन कहता है हम वैसे ही स्टेप बाय स्टेप्स करते हैं। तो एक लाइन एल बनानी है, लेंथ इसकी देनी रखी है तो आप कितनी भी लेंथ ले लेना और एक लाइन बना देना। ये मैंने एक लाइन बना दी है और इस लाइन का नाम रख दिया है एल। तो जब सिंगल लेटर होता है और स्मॉल लेटर होता है तो नाम इस तरह से लिखते हैं। अगर आपको इस तरह से देता कि ए बी लाइन बनाइए तो बड़े लेटर्स होते हैं और यहाँ पे ए और यहाँ पे बी लिखना होता है। नेक्स्ट क्या है, draw perpendicular to L at any point on L. L के ऊपर कोई भी पॉइंट लीजिए, लेट सपोज मैं ए ले लेता हूं यहां पे, और इस पॉइंट के ऊपर आपको perpendicular बनाना है। तो अब हम बनाते हैं perpendicular. Perpendicular का मतलब है 90 डिग्री का एंगल बनाना है, और perpendicular बनाना का जो स्टेप है उन्हें आप ध्यान से देखना। जिस पॉइंट के ऊपर perpendicular बनाना है वहां पे रख के अपने कंपास को थोड़ा खोल लें, कितना भी खोल लें, बहुत ज्यादा नहीं बहुत कम भी नहीं, और यहां पे रख के एक इस तरह से सेमी सर्कल बना लें। ये हो गया। अब इस मेजरमेंट को हिलने नहीं देना है, जितना ये मेजरमेंट लिया है वो ही रहेगा। ये जो लाइन नीचे है ये इसको दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा, ये सेमी सर्कल। तो पहले इस पॉइंट के ऊपर लेना है यहां पे, और यहां से ऐसे एक आर्क लगा देनी है। फिर इस आर्क पे यहां जहां इंटरसेक्ट हुआ है यहां पे रख के एक ऐसे आर्क लगा देनी है। दो हो गई। अब क्या करना है, ये जो दो इंटरसेक्ट पॉइंट आए हैं यहां पे, बारी बारी से इनके ऊपर कंपास को रख के और ऊपर की तरफ दो आर्क लगानी है। ये मैंने यहां रख के लगा दी, अब मैं यहां पे रख के आर्क लगा देता हूं, ये लगा दी, तो ये इंटरसेक्ट हो जाएंगी दोनों आर्क्स। ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट आया है ये एग्जैक्टली इस ए पॉइंट के ऊपर 90 डिग्री का एंगल बना देगा और वही होता है perpendicular. तो इसे हम ज्वाइन कर देंगे, ये बिल्कुल इससे मैंने ऐसे ज्वाइन कर दिया। इसके बाद क्वेश्चन क्या कहता है, on this perpendicular choose a point X 4 centimetre away from L. अब ये जो perpendicular आया है इस perpendicular के ऊपर आपको एक पॉइंट लेना है, उसका नाम होगा एक्स, और वो 4 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम एल, यानी इस एल लाइन से 4 सेंटीमीटर दूर होना चाहिए। तो दूर होने का मतलब ये है कि यहां से और 4 सेंटीमीटर होगा ऊपर की तरफ, वहां जो पॉइंट होगा वो एक्स लेना है हमें। तो 4 सेंटीमीटर कंपास के ऊपर मेजर करके और यहां निशान लगा देंगे।
तो मैंने कंपास के ऊपर, कंपास के अंदर 4 सेंटीमीटर की ये लेंथ ले ली है, ये ले ली मैंने 4, और ए के ऊपर रख के मैं यहाँ पे कट लगा देता हूँ ये वाला। तो यहाँ जहाँ कटेगा ये, ये जो पॉइंट होगा ये होगा एक्स, तो इसका नाम मैं यहाँ एक्स रख देता हूँ, ये पॉइंट का नाम, इस पॉइंट का नाम एक्स है। आगे क्या कहता है, through X draw a line M parallel to L. अब इस एक्स से होते हुए एक लाइन बनानी है जो कि एल लाइन के पैरेलल हो। अब parallel line कैसे बनाते हैं बाहर के पॉइंट से, ये एग्जैक्टली आपने फर्स्ट क्वेश्चन में सीखा है। यहाँ पे क्या होता है कि दो लाइन पैरेलल तब होती हैं जब उनके ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर होते हैं। अगर यहाँ पे मैं ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर कर देता हूँ, यानी ए के इस तरफ यहाँ जहाँ मैं डॉट लगा रहा हूँ ये वाला एंगल और ये जो एक्स पॉइंट आया है इसके यहाँ अंदर की तरफ, जैसे लेट सपोज ये एक्स है और ये ए है, तो ए के यहाँ वाला एंगल और एक्स के इस ट्रांसवर्सल के दूसरी तरफ वाला एंगल, इन्हें मैं बराबर कर दूंगा तो फिर जो लाइन बनेगी ऊपर वो इस नीचे वाली लाइन के पैरेलल होगी। तो अब एक्स के ऊपर मुझे बनानी है लाइन, ये मैं फालतू जो है इसके अंदर ये रब कर देता हूं। तो एक्स पॉइंट आपको साफ साफ दिख रहा है। अब एंगल बराबर कैसे बनाएंगे वो देख लीजिए। सबसे पहले ए के ऊपर रख के हमें एक आर्क लगानी है। ए के ऊपर रख के मैं एक फ्रेश आर्क लगा लेता हूं, कितना भी मेजरमेंट ले लेना आप। ये मैंने एक आर्क लगा ली है, ये आर्क यहां पे इंटरसेक्ट करेगी और ऊपर इस perpendicular को इंटरसेक्ट करेगी। इस मेजरमेंट को हिलने नहीं देना है, इतना ही मेजर लेके एक्स पॉइंट के ऊपर रख के और ये जो perpendicular आया है यहां रख के आपको एक आर्क लगानी है। ये लगा दी। इसके बाद ये जो ए है, ए पे ये जो आर्क लगाई है इसकी लेंथ आप कंपास पे ले लेंगे। तो यहाँ पे ये इंटरसेक्ट हो रहा है और ये इंटरसेक्ट हो रहा है, इन दोनों पॉइंट्स के ऊपर अपनी नीडल और पेंसिल की चोंच रख के इसको हम नाप लेंगे। तो यहां से यहां तक मैं इसे नापता हूं तो ये इतना आ रहा है। ये लेंथ ले ली मैंने इस आर्क की। अब इस लेंथ को कंपास पे लेके और ये जो ऊपर आर्क लगाई है और इस आर्क ने यहां जो perpendicular पे यहां पे इंटरसेक्ट किया है, इस पे नीडल को रखना है। यहां पे ये नीडल रख दी और इस आर्क को ऐसे काट देना है। ये कट गया। अब जहां ये कटेगा ये पॉइंट आ जाएगा। ये पॉइंट और इस एक्स पॉइंट से होते हुए हम जो लाइन खींचेंगे वो हमारी parallel line हो जाएगी। तो इसे ज्वाइन कर देते हैं। अब ये आ गया है पॉइंट और यहां पे है एक्स, ये लाइन बन गई है पैरेलल। इसका नाम है एम, एम रखा है इसका नाम बुक के अंदर क्वेश्चन में, तो इसका नाम हम एम रख देंगे। पैरेलल क्यों होंगी ये लाइंस, इसका जस्टिफिकेशन भी मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे ये जो ए लाइन है इसके ऊपर ये ट्रांसवर्सल पड़ रही है। अब ये लाइन होगी और ये लाइन होगी तो ये ट्रांसवर्सल होगी। ट्रांसवर्सल बनाती है दो एंगल, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, एक इधर वाला और ये इधर वाला। जब ये बराबर होते हैं तो लाइंस पैरेलल होती हैं। ये क्वेश्चन एग्जैक्टली क्वेश्चन नंबर 1 की तरह है, बस वहां पे आपको एक आउटसाइड पॉइंट दे रखा था, यहां पे पहले आपसे perpendicular बनवा लिया, उसके बाद उस पॉइंट को 4 सेंटीमीटर अवे करवा लिया जहां पे लाइन पैरेलल बनानी है। तो यहां पे मैं लिख भी देता हूं कि ये 4 सेंटीमीटर है यहां से यहां तक, तो लाइन पैरेलल होगी, क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।